दोस्तों, आजकल fitness industry में मैं भी फिटनेस से जुड़ा हूं, तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि अपने view पॉइंट इस बात पर रखूं। दोस्तों, इस बात को ना ज़रा अपने आप लें, अपनी फैमिली पर लें, खुद पे लें कि मनोज भाई के साथ जो हुआ वो यदि हमारे साथ हो रहा है तो आप क्या करेंगे? आप खुदकुशी करने की आप कोशिश कर रहे हैं। हमारी फैमिली, हमारे माता पिता वो कितने तड़पेंगे हमारे लिए। उनकी माता जी को आप देखें, आप किस तरह रो रहे हो, ज़रा देखिए आप एक बार। तो ये आपने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया, आपको इस तरह की बातें नहीं बोलनी चाहिए थी। इससे हमारी fitness industry में, स्पेशली यूथ में, आज का युवा आगे बढ़ना चाहता है, फिटनेस की इन एक्टिविटी में बहुत आगे बढ़ना चाहता है, बॉडी बिल्डर बनना चाहता है। तो यदि आप इस तरह की बातें करेंगे तो ये बिल्कुल भी शोभा नहीं देता है आपके लिए। हेलो मेरे भाइयों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे हो। दोस्तों, आज का ये जो वीडियो बना रहा हूँ ना मैं, बहुत ज़्यादा स्पेशल वीडियो है, क्योंकि आज की जो यंग जनरेशन है वो बहुत ज़्यादा फॉलो करती है बड़े बड़े जो इन्फ्लुएंसर है, फिटनेस जो इन्फ्लुएंसर है, तो बहुत उन लोगों को फॉलो किया जाता है। तो इसी बात को आगे बढ़ाते हुए आजकल fitness industry में एक controversy चली हुई है, manoj patil vs sahil khan। मैंने sahil khan का जब ये वीडियो देखा, मुझे शौक हो गया एकदम, क्योंकि मैं उन्हें बहुत मानता था। मैं अपने दिल की बात बोलूँ, मेरे काफ़ी सारे कमेंट भी होंगे उनकी आईडी पे, मैं उन्हें दिल से बहुत ज़्यादा मानता था। पर जब उन्होंने इस तरह की बात की, इससे पहले भी मैंने वो रिकॉर्डिंग सुनी, संग्राम सर को वो इस तरह बोल रहे हैं कि जहाँ पर तुम खड़े होते वहाँ पर हम एज अ गेस्ट होते हैं, एज अ गेस्ट होते आप अपनी जगह पर है, पर वो जो स्टेज पर खड़ा हो रहा है, उस चड्डी में वो जो खड़ा हो रहा है, तेल लगाकर वो जो खड़ा हो रहा है, उसने तेल लगाने के लिए मेहनत की है, वो मेडल ले रहा है, हमारे इस इंडिया के लिए वो मेडल ला रहा है, हमारे देश का नाम ऊंचा हो रहा है। आखिर आपके पास कितने मेडल है, आपने कितने मेडल लाए इंडिया के लिए? आप भी इतने बड़े fitness icon हैं, क्या आप इंडिया के लिए कोई मेडल नहीं ला सकते? और एक आप वो जो बात बोलते हैं कि कभी औकात चेक करनी हो तो बैंक बैलेंस चेक कर देना। मैं आपके लिए एक छोटी सी बात बताना चाहूँगा, यदि आप एक इतने बड़े आइकन हैं, यदि आपके पास इतना पैसा है, तो क्यों आप देश के युवाओं को स्पॉन्सर क्यों नहीं करते? आप उन्हें आप स्पॉन्सर करो। जो इंडिया में काफ़ी सारे ऐसे युवा हैं जिनका बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, उन्हें आप स्पॉन्सर करो जो कि आगे कुछ करना चाहते हैं। दोस्तों, मैं खुद की बात करूं, sahil khan का मैं भी आज तक सबसे बड़ा फ़ैन था, परंतु जब मैंने वो वीडियोस देखी, आप इन रिकॉर्डिंग को सुनेंगे, manoj patil vs sahil khan की रिकॉर्डिंग सुनना आप, वो रिकॉर्डिंग सुनना आप, तो मनोज भाई को वो किस तरह बोल रहे हैं, उनके लिए क्या बोला जा रहा है कि जहाँ पर तुम खड़े होते हैं वहाँ पर हम एज अ गेस्ट खड़े होते हैं। हम रिस्पेक्ट करते हैं कि आप एज अ गेस्ट खड़े होते हैं, पर यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा, वो जो चड्डी में खड़ा हुआ है, जिसके लिए आप ये बोल रहे हो, वो जो तेल लगा के खड़ा हुआ है, वो जो चड्डी में खड़ा हुआ है, उसकी भी तो कोई इज्जत है, उसने भी तो अपना नाम कमाया है, उसके पास मेडल है, उस मेडल के लिए उसने कितनी मेहनत की है, कितनी मेहनत की होगी उसने उस स्टेज पर आने के लिए।
एक मिडिल क्लास की फैमिली का बंदा जब किसी बड़े स्टेज पर जाता है तो वो तो इतिहास रचाएगा ही। और मैं मनोज भाई के लिए मैं दिल से दुआ करूंगा, ऊपर वाले से दुआ करूंगा कि आप इस इंडस्ट्री में बहुत बड़ा नाम कमाएं। मैंने काफ़ी सारे लोगों की वीडियोस देखी तो बड़े-बड़े यूट्यूबर सभी ने इस पर वीडियो बनाई है, सबने अपना अपना व्यू पॉइंट रखा हुआ है। मैं भी चाहता था कि इस टॉपिक पर अपना व्यू पॉइंट रखूं, तो क्योंकि दोस्तों एक्चुअली मैं जो मुद्दा था मनोज भाई के ऊपर जो आरोप लगाया गया था कि वो fake steroid बेच रहे हैं, दोस्तों इसका मैं भी खिलाफ हूँ कि स्टेरॉयड बिल्कुल, मैं इसके बिल्कुल अगेंस्ट हूँ। पर जहाँ तक मैंने वीडियोस देखी, वो जो बंदा था, वो जो राज नाम से वो जो बंदा था, वो बोल रहा है कि मेरी बॉडी पे साइड इफेक्ट हुआ है, मेरी बॉडी पे ऐसा हुआ, मुझे पुराने सप्लीमेंट दिए गए। उसका जो फेस है वो बचपन से ही वैसा है, उसकी बॉडी पर कोई भी रिएक्शन नहीं हुआ है, तो वो टोटली बिल्कुल फेक है। मनोज भाई को sahil khan इतना टॉर्चर कर रहे हैं, एक बार आप ज़रा उसकी रिकॉर्डिंग ज़रूर सुनें। दोस्तों मेरा इस वीडियो को बनाने का मोटिव किसी को ठेस पहुंचाना नहीं है, ना ही मेरी किसी से दुश्मनी है। मैं इस वीडियो को तभी बनाना चाहता हूं क्योंकि इससे हमारी जो फिटनेस जो इंडस्ट्री है इसके लिए एक बहुत बेकार मैसेज आ रहा है। स्पेशली यूथ में बहुत ही ज़्यादा नेगेटिविटी फैल रही है। sahil khan जिस तरह बोल रहे हैं, दोस्तों ज़रा मनोज भाई को अपनी जगह पर लें, खुद की जगह पर लें। मान लीजिए मेरे साथ इस तरह बीत रही है, मुझे इतना टॉर्चर किया जा रहा है, खुदकुशी करने की कोशिश की थी manoj patil ने, उसके बाद उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया। उनकी माता जी वो सड़क पर इतने ज़ोर ज़ोर से रो रही है। इस तरह क्या होगा आज के यूथ का यदि वो इस तरह खुदकुशी करेगा? बड़े-बड़े लोगों का यदि इस तरह डिप्रेशन पड़ रहा है तो क्या फ़ायदा हम सभी के लिए। आज ये मनोज भाई के साथ बीत रही है, कल हमारे साथ भी बीत सकती है, ये किसी के साथ भी हो सकता है। तो मेरी सरकार से रिक्वेस्ट रहेगी कि इस पर कड़ा से कड़ा एक्शन लिया जाए, क्योंकि इससे आज का युवा वो यदि इस तरह खुदकुशी करना लग जाएगा तो क्या होगा हमारे इस देश का। एक युवा इस देश की बैकबोन है, एक रीढ़ की हड्डी है, एक फ्यूचर है, एक यूथ इस इंडिया का। तो sahil khan वाली ये जो बात थी ये मुझे बिल्कुल भी मुझे अच्छी नहीं लगी। किसको ये बात अच्छी लगेगी? किसी को भी अच्छी नहीं लगेगी जब इस तरह की वो बात कर रहे हैं। तो ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं है कि आप इस तरह बोल रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे बॉडी बिल्डर्स, काफ़ी सारे फिटनेस एथलीट जो कि फिटनेस से जुड़े हुए इंडिया में, ये सभी पर उन, उन पर ये बात आती है। मेरी देश के सभी युवाओं से रिक्वेस्ट है कि आप सभी भी इस पर वीडियो ज़रूर बनाएं और अपना अपना व्यू पॉइंट इस बात पर ज़रूर रखें।